Supreme Court ने केंद्र सरकार से कहा है कि वो COVID19 से मरने वाले लोगों के परिजनों को मुआवजा राशि देने के लिए जल्दी ही दिशा निर्देश जारी करे। गौरतलब है कि कोरोना से मौत होने पर चार लाख रुपए मुआवजे की मांग को लेकर Supreme Court में सुनवाई हुई। Supreme Court ने कहा कि मुआवजा तय करना हमारा काम नहीं है, ये काम NDMA का है। Supreme Court ने केंद्र से कहा कि वो इस संबंध में सभी राज्यों को छह सप्ताह के भीतर निर्देश जारी करे और गाइडलाइंस तैयार करें। केंद्र इस बात का आकलन करे कि मुआवजा कितना होना चाहिए, ये परिस्थिति देखकर तय होना चाहिए, लेकिन हर परिवार को मुआवजा देना ही होगा। गौरतलब है कि कोरोना की दूसरी लहर ने कई परिवारों को पूरी तरह तबाह कर दिया। उसमें ज्यादातर कमाने वाले मुखिया की मौत से परिवारों की हालत खराब है। इसी मुद्दे को लेकर Supreme Court ने इस पर सुनवाई की है।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को Subscribe करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।